आज के ब्लॉग की स्टार्टिंग में सीधे मंदिर से ही कर रही हूँ क्योंकि सुबह बहुत लेट हो गए थे हम जगने में क्योंकि इनका ऑफ़ था और हम लोग सोते रह गए। आज रुद्र ने भी हमें सपोर्ट किया और वो जगह नहीं था तो सुबह जगने के बाद में जल्दी जल्दी सारे काम किए, सफ़ाई की, डस्टिंग की और आज मैंने पूरा घर धोया था और ये सुबह सुबह मार्केट चले गए तो रिकॉर्डिंग नहीं कर पाई थी क्योंकि सबको जल्दी जल्दी करना था, मंदिर भी जाना था तो इस वजह से सुबह की रिकॉर्डिंग तो बिल्कुल भी नहीं हुई। तो आज की ब्लॉग की स्टार्टिंग यहीं से हो रही है। आप सभी को हैप्पी महाशिवरात्रि। और यहाँ पर मैंने घर पर भी पूजा कर दी। और इनके स्टाइल है रुद्र को देखो साथ में फ़ोन दिखाते हुए खाना खिलाने की, क्योंकि इजी हो गया ना इनको खाना खिलाना। तो आज इनका काम था खाना खिलाना, मैं कुछ काम कर रही थी तो इन्होंने इसको फ़ोन दे दिया और ये भी आराम से फ़ोन चला रहा है और खाना खा रहा है। कितना ईजी तरीका है बच्चों को खाना खिलाने का।
Hello friends, welcome to my channel happiness with Prachi और आप सभी को हैप्पी महाशिवरात्रि। शिवरात्रि के पावन पर्व पर आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। अभी बस मैं पूजा करके आई हूँ एंड यहाँ भी मैंने अपने घर में भी पूजा करी थी, मंदिर भी मैं जाके आ गई हूँ। अभी मैं हम दोनों के लिए, मेरे लिए, इनके लिए और रुद्र के लिए पपाया कट कर रही हूँ। तो पहले हम लोग पपाया खाएँगे, फिर उसके बाद में मैं चाय बनाऊँगी। आज सुबह से चाय नहीं पी और जो टी लवर्स है वो सोच सकते हैं चाय की कितनी इच्छा होती है जब तक चाय नहीं पीते हैं। बट अभी खाली पेट था और खाली पेट अगर मैं चाय पीती तो थोड़ा सा नुकसान होता और गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होने के चांसेस थे, तो फिर मैंने सोचा पहले मैं फ्रूट्स खाती हूँ, फिर उसके बाद में मैं चाय पीऊँगी। तो चलो फ्रूट्स कट करते हैं, फिर आप लोगों से मिलती हूँ।
और हम दोनों को ये अभी बहुत तेज़ भूख लग रही है तो सबसे पहले मैंने सोचा फ्रूट्स तैयार कर लेती हूँ खाने के लिए।
और मम्मा क्या लेके आई है आपके लिए? देखो खड़े होके देखो देखो मम्मा क्या लेके आई है बताओ। ग्रेप्स और ये क्या है? ये क्या है बताओ? बेर। ये पपाया। बैठो वहाँ, वहाँ जाके बैठो।
Papaya.
सिट, पहले यहाँ पे बेड सीट बिछा लो। ग्रेप्स बोलो हैप्पी महाशिवरात्रि, जय भोलेनाथ। तो अभी हम लोग ये फ्रूट सैलेड जो बना के लेके आई हूँ वो खा रहे हैं तीनों के तीनों बैठ के, और पतिदेव साइड में हो गए हैं कि वो नहीं चाहते कि वो सामने आए। और मेरा छोटा सा प्यारा सा बेटा तो हमेशा ही सामने रहता है, जैसे कि ये अभी है। और आज मैंने, आप लोग मुझे डिफरेंट अवतार में देख रहे होंगे, आज मैंने साड़ी पहनी, आज साड़ी वाला व्लॉग होने वाला है। मुझे इतना अच्छे से पहनना नहीं आती, बट हाँ काम चलाओ पहन लेती हूँ। आप क्या खा रहे हो? ओहो लो लो लो, देखो मम्मा खा गई।
एंड फ्रूट्स खाने के बाद में रुद्र को सुलाना था और साथ में हम तीनों सो गए इसको सुलाते सुलाते।
टाइम हो गया फोर थर्टी और आज हम लोग सो गए थे तो नींद इतनी तेज़ आ गई ना, पता नहीं चला टाइम का। अभी मैं किचन में आई हूँ, चाय बनाऊँगी, आलू बॉइल्ड होने के लिए रखूँगी।
इसको सुलाते सुलाते ऐसा होने लग गया कि आज के लिए टाइम लेता है सोने में और जिस दिन भी ये टाइम लेता है मैं साथ में सो ही जाती हूँ और इसका पता नहीं चलता कब ये सो रहा है। और अभी मैंने चाय यहाँ पे बनाने के लिए रख दी, साथ में मैं पोटैटो छिल रही हूँ कि एक तरफ़ आलू बॉइल्ड होने के लिए रख दूँगी क्योंकि बहुत देर से हम लोगों के बीच में ये युद्ध चल रहा था कि आज खाने में क्या बनाया जाए, क्या बनाया जाए। फाइनली थोड़ा बहुत कुछ डिसाइड हुआ है तो वही आज बनाएँगे हम।
लड्डू बेटा जग जा। सुबह हो गई, गब्बू जग जा, अरे। अभी मैं तैयारी कर रही हूँ आज के खाने की और आज मैं खाने में बना रही हूँ गाजर का हलवा, साबूदाने की खिचड़ी, रायता एंड फ्रूट्स वगैरह होंगे। और तभी बस इतना ही सोचा है, पहले ये बनाती हूँ फिर आप लोगों के साथ मिलती हूँ और आप लोगों के साथ अपनी रेसिपी भी शेयर कर रही हूँ। तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों आपका प्यार मुझे देती रहिए।
सबसे पहले मैं बना रही हूँ गाजर का हलवा क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम इसी को बनने में लगती है। मैंने यहाँ गाजर को कद्दूकस कर लिया है, उसमें मैंने मिल्क ऐड किया है और इसको अच्छे से मिला के मैं अभी इसे बॉइल्ड होने के लिए रख दूँगी। और यहाँ रुद्र साइड में खेल रहा है अपने ट्रैक्टर से, तो ये जब भी मैं खाना बनाती हूँ मोस्ट ऑफ़ टाइम मैं किचन के बाहर ही होता है और खेल रहा होता है। और यहाँ पे मैंने इसमें एक बड़ा बाउल मलाई का ऐड किया था। मैंने खोआ ऐड नहीं किया क्योंकि खोया मैं घर में बना नहीं पाई थी और मार्केट का ऐड करने का तो मुझे लगा नहीं कि ऐड करना चाहिए। अगर हम लोगों की पहले से प्लानिंग होती तो मैं खोआ पहले बना लेती, बट लास्ट मोमेंट पे प्लानिंग हुई थी तो फिर बना नहीं पाई थी। यहाँ पे मैं घी भी ऐड कर रही हूँ, मैंने शुगर ऐड की है और सम ड्राई फ्रूट्स ऐड करूँगी और हमारा हलवा बन के तैयार है। और आप ट्राई करना, कभी मलाई डाल के देखना, बिलीव करो कि बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मलाई से भी मैंने पहले भी ट्राई किया है तो इसलिए मुझे लगा कि इस बार फिर से ट्राई करती हूँ और ये बनने में बहुत टेस्टी बनता है और खाने में भी बड़ा टेस्टी होता है। और लोग तो आप देख ही रहो कितना अच्छा दिख रहा है, दिखने में खुशबू आ गई बस और खाने की भूख और ज़्यादा बढ़ गई हलवे को देखने के बाद तो, क्योंकि भूख पहले से ही लग रही है और खाने का तो मन कर ही रहा है अब। और एक तरफ मैं साइड में बना रही हूँ sabudana khichdi, जिसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने पैन में मूंगफली को थोड़ा सा मैंने रोस्ट किया है। ये रोस्ट होने के बाद में मैंने इसे निकाल लिया है। एंड कढ़ाई में मैंने ग्रीन चिली और थोड़ी सी अदरक डाली है। बॉइल्ड पोटैटो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। थोड़ी देर के लिए मैं पकने दूंगी, ऑलरेडी बॉइल्ड है पर थोड़ी देर के लिए मैं पकाना मैं ऐड कर रही हूँ टोमेटो। अब हम टोमेटो को थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। एंड मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा सेंधा नमक, ब्लैक पेपर, बस इतना ही ऐड करूँगी। सबको हम अच्छे से मिला लेंगे, थोड़ी देर के लिए हम इसे पकने देंगे। एंड यहाँ पे मैंने साबूदाने को पहले से ही दो घंटे पहले भिगो के रख दिया था और आप देखो ये अच्छे से भीग गए हैं। और भीगने के बाद में आप इनको थोड़ा सा ड्राई होने दीजिए, सुखा लीजिए इस तरीके से या फिर किसी कपड़े में डाल के। और अब हम इसमें ऐड करेंगे साबूदाना के। और ये sabudana khichdi बहुत खिली खिली बनती है। मैं तो यहाँ पे फिर भी सिल्वर की कढ़ाई में बना रही हूँ। अगर आप नॉन स्टिक के पैन में बनाते हो तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। वैसे इसमें भी नहीं चिपक रही क्योंकि साबूदाना को जब भिगोते ना उस वक्त पानी नहीं छोड़ना आपको उसके अंदर, और भीगने के बाद में आपको उसको थोड़ा सा ड्राई कर लेना है तो आपके साबूदाना एकदम खिले खिले रहेंगे तो खिचड़ी भी चिपकेगी नहीं। और लास्ट में मैंने इसमें ऐड कर दिया हरा धनिया और हमारी खिचड़ी बन के तैयार है। एंड लास्ट में मैं इसमें ऐड कर दूँगी मूंगफली जो मैंने पहले से ही रोस्ट कर ली थी तो इससे टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। तो इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी बनती है। यह हमारा खाना बन के तैयार है। मैंने पोटैटो को रोस्ट करके उसमें दही ऐड करके मसाला ऐड किया, जीरा, धनिया, साथ में खिचड़ी एंड हलवा।
I'm getting.
लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता है प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ बेल आइकन ज़रूर दबाइए क्योंकि आप लोगों को फ्यूचर में और भी ऐसे बहुत सारे वीडियो मिलने वाले हैं।